आज मैं आपके साथ लेका आए हूं कुछ डिफरेंट टॉपिक यह कुछ जोन से हटके हैं मैंने जैसे कि आपको बोल दिया था कि मैं स्कीन केर सेरीज स्टार्ट कर रहे हूं मेरा मानना था कि सबसे पहले मैं आपको सिखा हूं और किस ताम के वृडष यॉर फासे टरी था कॉस्टकर बागजार में तो और आंका बरेंगा ने ऐहां वहज्य पासे कॉछ झारे और क्यूंद एकके लिए21 वार। चालक्ते हेंम सब्यक्ति हैं अड़ के टाइम पर मार्केट में है अबलेबल मार्केट की बात करूं तो बहुत सारे फेश वास आते हैं औ contained oil based fish washing आप ऐसे पियुदा है जिसमें oil होता है जो होती हैं dry skin tone जिनकी होती है sensitive skin उनकी बेस्ट है अगर gel based face wash की बात करूं तो वह होती है oily skin tone as rich face remind बाлам फोसम को की जिनकी फेस होती है नियुक्तalin मिया बैस्ट थो देटा हम को कि जिसके बाद हम को जाते है और फिख ़ॉश्ट का ही मुझा अल्टराणिट हिसके बाद आपको फेस जडना हीकी aye बड़ाई आज कल के जनरेशन में लोग फेश वाउस में उसे भी गिनने लग गए है तो यह होते हैं फो टाइप के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फेश वाउस मैं आपको शो करना चाहूंगी इस इस माई पपाया गुड़ वाइफ फोमिंग फेश वाउस और अगर मैं जेल बेस क कि बात करना चाहूंगी सो आप जेल बेस के लिए आप देख सकते हैं यह है clean and clear का जेल फेश वाउस और creamy बेस फेश वाउस की बात करूंगी तो आपको लें लावा इसके अलावा क्रीम बेस फेश वाउस की बात करूंग तो आपको घारनियर का भी मिल जायागा जेल बेस फेश वाश की बात करूं तो मेरे पास एक और फेश वाश है जो किया this is my one of the fav फेश वाश coffee oil control face wash ये काफी अच्छी काफी good product है काफी affordable range पे है अगे से अपने पलपल.com बे जाके ले सकते हैं पर्चेस कर सकते हैं मैं इस तीनोफ प्रटक की लिंक जो है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अच्छे से डाल दूगी प्लीज आप देख लेगा ते मैंने अपने फेश को कर लिया है वैट आपको always lukem water का यूज करना है सो आज मैं यूज कर रही हूं माई इस इस माई वन गुड़ वाइप्स कॉफी ओयल कंट्रोल फेश और सो मैं इसको लूँगी अपने पाम पर इस इस मैंने थोड़ा से लिया है ओके सो हमें इसे करना है something like this and then हमें इसे करना है आपको at least three minute अपने फेश को देने है और आपको फेश को वाश करना है like a circular motion नोस के इस पार्ट में जहां पे होते हैं blackheads उस एरिया पे अच्छे से work करेगा कि आइस से हमेशा अपने फेश वाश को दूर रखें आप अपने लिप्स को भी अच्छे से वाश करें कि सकते हैं मैंने अपने फेश को कर लिया fully wash so just like this आपको scrub नहीं करना है आपको करना है बस पैट रहा है और immediately आपको toner लगाना है then लगाना है आपको moisturizer एक और टीप देना चाहूंगी आप अपने फेश को before wash आप अपने hand को wash करें hand जब तक clean हो गई आपकी face कैसे wash होगी तो मैंने face कर लिया है wash याई झाल